तेंदुए के हमले से घायल दुकानदार के बड़े भाई ने लगाई फांसी हुई मौत सान्डी कजबे के व्यवसाई सुनिल कुमार के बड़े भाई ने फांसी लगा कर आत्म हत्या कर ली उनका शोब बाग में आम की पेड से लटकता पाया गया इन्होंने आत्मत्या किस कारण से की यह अभी सपर्ष नहीं हो पाया है गटना से बरीजोनों में कहराम बच गया ब्रतक के बड़े भाई के ओपर घर में घूस कर तेंदुए ने कल हमला कर उसको घायल कर दिया था रविवार को साणी कस्पे के नवाब गंज में शुरुस मकान में तेंदुआ हुसा था और सुनिल बाच पई के ऊपर हमला कर उन्हें घायल कर दिया था तेंदुए के हमले से घायल सुनिल के भाई शीव कुमार बाच पई फासी लगा कर हात्मत्या कर दी गयी उनका श्यव सुमवार को सुबह लगभग आठ बचे इदगहा के पीछे सित एक बाग में आम की पेड़ पर गमशे से फासी पर लटकता मिला गटना से परिजनों में कहराम मच गया है है आमार को सबस्का खमार को स्कुमार कि था खालो कि इनका खालो कि पीछे पर लटकता है